संसत की सुरक्षा में चूप मामले में बड़ी साज़िश का परदापाश हुआ है सूत्रों के मुताविक चारू आरोपी संसत तक साथ कलर स्मोक लेकर पहुंच वे थे जिसमें से एक कैन लेकर एक आरोपी लोगसभा में पहुंच गया था आरोपी ने तीन प्लाइन तयार किये थे आरोपी ने संसत में विरोध से पहले इंटरिनेट पर संसत की सुरक्षा से जुड़े पुराने विजियो की देखे थे आरोपी ललित नहीं संसत के अंदर विरोध कर बड़ा संदेश देने का प्लाइन तयार किया था अब तक की पूश्टाच में ललिट चा खुद को पूरी साज़िश का मास्टर माइंट बता रहा है पूरी घटना के दोरान आरोपी ललिट संसद परिसर में ही मौजूद था हाला कि बाद में वो पकड़े जाने के डर से फरार हो गया था दो दिन तक वो पूलिस को चक्मा देत रहा लेकिन गुरुबार देर रात उसने दिल्ली पूलिस के सामने सरेंडर कर दिया और सुत्रों के मताबेक पूश्ताच में उसने ये कबूल कर लिया कि उसके इशारे पर ही संसद में स्मोक कलर अटैक की साजिश रची गई थी दीन दिन पहले 13 दिसंबर को संसद की सुरक्षा में सेंद लगाई गई थी एक ही वक्त पर संसद के अंदर और बाहर ललित के साथियोंने बवाल कर दिया था गटना के वक्त संसद के अंदर लोकसभा में बीजेपी सांसद खगेन मुर्बू अपनी बात रख रहे थी तभी विजिटर गैलरी यानि दर्शक दीरगा से आरोपी सागर और मनोरंजन नीचे कूद गए और वहां हंगामा करने लगे थी पकड़े जाने से पहले उन्होंने जूते में चिपा कर रखा कलर स्प्रे निकाला और उसे हवा में उड़ा दिया ठीक उसी समय संसत के बाहर भी ललित के दो साथी नीलम और अमोल को हंगामा करने के आरोप में पकड़ लिया गया लेकिन इस पूरी साजिश का मास्ट माइंड बताय जा रहा ललित फरार था दो दिनों तक पुलिस उसकी तलाश में हर्याना और राजिस्थान की कई जगों पर चापे मारी करती रहे लेकिन पुलिस तब हैरान रह गई जब गुरुवार देराद ललित ने ठाने में सरेंडर कर दिया पुलिस सुत्रों के मताबिक वो महेश नाम के अपने दोस्त के साथ पुलिस टेशन पहुंचा जहां पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया फौरन पुलिस की एक टीम ने उससे पूस्ताज भी शुरू करती दावा है कि पूस्ताज में ललित ने संसत की सुरक्षा में सेंद लगाने से लेकर वहां से फरार होने तक का हर राज उगल दिया क्योंकि संसत के अंदर और बाहर हुई इस संसनी खेज घटना के बाद देश की तमाम सुरक्षा एजेंसियां उसकी तलाश में जुड गई थी सुत्रों का दावा है कि संसत के बाहर स्मोक कलर अटैक का वीडियो बनाने के बाद आरोपी ललित फरार हो गया था पुलिस सुत्रों के मुताबिक पूछताच में ललित ने बताया बलकि उसने एक होटेल में रात बिताई थी दावा है कि महेश नहीं वहां के एक होटेल में ललित के रुकने का इंतजाम करवाया था सुत्रों के मताबिक ललित राजिस्थान से ही लगातार सारी चीजों पर नज़र रख रहा था लेकिन जब उसे लगा कि पुलिस की कई टीमें उसकी तलाश में जुटी हैं तो वो महेश के साथ दिल्ली आ गया और फिर बाद में उसने खुद ठाने जाकर पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया जनम भूमी ममपुरी सुहावनी उत्तरदिसी बहसर्जी उपावनी अयोध्या करोनों की आस्था का गेंडर भव्यराम मंदर का दिव्यस्थल इस पुन्य भूमी पर होगा सबसे बड़ा उत्सव अयोध्या में तय हैं श्रीराम महापर्व सर्फ न्यूस एतिन इंडिया पर